नवरात्रि में वैष्णो मां का सिक्का करोड़पति बना देगा? आपके पास में है तो किसी को देना मत जाने प्रयोग। दोस्तों, अगर आपके पास भी माता रानी का सिक्का है तो आज के इस वीडियो में कैसे माता रानी के इस सिक्के से चमत्कार करना है पूरी विधि बताऊंगा। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले धर्म कथाएं चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक जरूर करें और कमेंट बॉक्स में जय माता रानी जरूर लिख दीजिए। तो दोस्तों, इस विधि को जानने के लिए शुरू करते हैं। नवरात्रि का पावन त्योहार चल रहा। इस मौके पर माता वैष्णो देवी के दर्शन के लिए कटरा जाने के लिए लोगों में होड़ मची है। अगर आप पास माता वैष्णो देवी की तस्वीर वाला सिक्का मौजूद है तो बैठे बिठाए आप करोड़पति बन सकते हैं। दोस्तों, यह सिक्का काफी चमत्कारी सिक्का है। वैष्णो मां के भक्त उनकी कृपा से अपने जीवन में चमत्कारी बदलाव देखने का विश्वास रखते हैं। देवी वैष्णो मां का सिक्का एक धार्मिक प्रतीक है जो भक्तों को माता की कृपा प्राप्त करने का माध्यम समझा जाता है। यह सिक्का एक ऐसी चीज मानी जाती है जो भक्तों के जीवन में आर्थिक समृद्धि, शांति और सुरक्षा लेकर आता है। इस विश्वास के पीछे यह तर्क है कि देवी की शक्ति से यह सिक्का धन, वैभव और समृद्धि का प्रतीक बन जाता है। धार्मिक परंपराओं के अनुसार नवरात्रि के दौरान अगर माता वैष्णो का विशेष सिक्का पूजा के समय घर में स्थापित किया जाता है तो इससे परिवार की आर्थिक स्थिति में सुधार होता है। लोग मानते हैं कि माता की कृपा से यह सिक्का करोड़पति बनने की दिशा में पहला कदम साबित हो सकता है। सिक्के को एक साधारण धातु का टुकड़ा मानना गलती होगी। इसके पीछे आस्था, विश्वास और संकल्प की गहरी भावना होती है। सिक्का माता के आशीर्वाद का प्रतीक है, जिसे पूजा के समय सही विधि से स्थापित और पूजन करना जरूरी होता है। यह मान्यता है कि जब भक्त पूरे श्रद्धा भाव से माता के इस सिक्के को अपने घर या व्यवसाय में रखते हैं तो यह देवी की अनुकंपा का स्रोत बन जाता है। पूजन और स्थापना। नवरात्रि के पहले दिन भक्त अपने घर में देवी वैष्णो का सिक्का स्थापित करते हैं। इस प्रक्रिया के दौरान माता के नाम का जाप, हवन और आरती की जाती है। माना जाता है कि इस पूजा के बाद यह सिक्का सकारात्मक ऊर्जा का स्रोत बन जाता है। आर्थिक समृद्धि का प्रतीक। नवरात्रि के समय माता के इस सिक्के को प्राप्त करना और उसका पूजन करना ऐसा माना जाता है कि इससे परिवार में लक्ष्मी की कृपा होती है। यह सिक्का व्यापार में वृद्धि, रोजगार में उन्नति और वित्तीय स्थिति में सुधार लाने का कारक माना जाता है। धार्मिक विश्वास। धार्मिक ग्रंथों के अनुसार देवी वैष्णो का आशीर्वाद न केवल भक्तों की आर्थिक स्थिति में सुधार लाता है, बल्कि उन्हें मानसिक शांति और समृद्धि भी प्रदान करता है। सिक्का इस आशीर्वाद का प्रतीक है जो भक्तों को संकटों से बचाने में सहायक होता है।
धार्मिक मान्यताओं के अनुसार माता वैष्णो देवी के सिक्के का महत्व बहुत गहरा है, लेकिन इसका एक मनोवैज्ञानिक पहलू भी है। जब कोई व्यक्ति किसी वस्तु जैसे सिक्के में अपने विश्वास को स्थापित करता है तो उसका मनोबल बढ़ता है। व्यक्ति अपने कर्मों में अधिक ध्यान देने लगता है और सकारात्मक दृष्टिकोण अपनाने के लिए प्रेरित होता है। मानव मनोविज्ञान में यह देखा गया है कि जब हम किसी वस्तु या प्रतीक में अपने विश्वास को समर्पित करते हैं तो वह हमारी मानसिक शक्ति और आत्मविश्वास को बढ़ाता है। इस प्रकार वैष्णो मां का सिक्का एक धार्मिक प्रतीक के साथ साथ व्यक्ति की आत्मशक्ति को मजबूत करने वाला एक साधन भी है। धार्मिक दृष्टिकोण से देखा जाए तो नवरात्रि का समय विशेष रूप से अनुकूल होता है। यह देवी दुर्गा की कृपा पाने का समय होता है और इस दौरान की गई पूजा, व्रत और ध्यान के प्रभाव अत्यधिक फलदायी होते हैं। नवरात्रि में देवी वैष्णो मां का सिक्का प्राप्त करना एक धार्मिक अनुष्ठान माना जाता है, जो जीवन में समृद्धि, उन्नति और शुभता लाता है। वैदिक ज्योतिष के अनुसार नवरात्रि के समय ग्रहों की स्थिति भी विशेष होती है, जो भक्तों के जीवन में शुभ फलों का संचार करती है। इसी के साथ माता वैष्णो का आशीर्वाद विशेष रूप से इस सिक्के के माध्यम से भक्तों को धन, वैभव और सुख प्रदान करता है। कई लोग यह दावा करते हैं कि नवरात्रि के दौरान प्राप्त वैष्णो मां का सिक्का उनके जीवन में अप्रत्याशित बदलाव लेकर आया। कुछ लोग अपनी कहानियों में बताते हैं कि कैसे वे अचानक से व्यापार में बड़ी सफलता हासिल करने लगे, जबकि कुछ यह कहते हैं कि उनके जीवन में आर्थिक समस्याओं का अंत हुआ। ये किस्से न केवल धार्मिक आस्था को बढ़ावा देते हैं, बल्कि यह भी सिद्ध करते हैं कि सिक्के का महत्व केवल धार्मिक नहीं, बल्कि व्यक्तिगत विकास और उन्नति से भी जुड़ा हुआ है। वैष्णो मां का सिक्का तो एक माध्यम है, परंतु माता की कृपा प्राप्त करने के अन्य उपाय भी हैं, जिनका पालन नवरात्रि के दौरान किया जा सकता है। व्रत और पूजा। नवरात्रि के दौरान व्रत रखने से देवी की कृपा प्राप्त होती है। भक्त अपनी सामर्थ्य के अनुसार व्रत करते हैं और माता के नौ रूपों की पूजा करते हैं। हवन और यज्ञ। देवी की कृपा पाने के लिए नवरात्रि में हवन और यज्ञ का आयोजन करना अत्यधिक फलदायी माना जाता है। इसके माध्यम से भक्त देवी को प्रसन्न कर सकते हैं। दान और सेवा। इस दौरान दान और सेवा करने से भी माता प्रसन्न होती हैं। गरीबों, जरूरतमंदों और ब्राह्मणों को दान देने से देवी का आशीर्वाद मिलता है। दोस्तों, नवरात्र में इस पेड़ की जड़ को पहन लेना, रातों रात भाग्य चमक जाएगा, मालामाल हो जाएंगे और करोड़पति बनने से आपको कोई नहीं रोक सकेगा। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे निवेदन है कि धर्म कथाएं चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में माता रानी का जयकारा अवश्य ही लगाएं, ताकि माता रानी आपकी सारी समस्याएं खत्म कर देंगी।
तो दोस्तों, शुरू करते हैं। नवरात्रि एक महत्वपूर्ण हिंदू त्योहार है जिसमें देवी दुर्गा की पूजा नौ दिनों तक की जाती है। यह पर्व केवल धार्मिक महत्व ही नहीं रखता, बल्कि इसे आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक दृष्टिकोण से भी देखा जाता है। नवरात्रि के दौरान विशेष जड़ी बूटियों और चीजों का महत्व भी बढ़ जाता है, जिनके बारे में कहा जाता है कि वे धन, समृद्धि और जीवन में सुख समृद्धि लाते हैं। ऐसे ही एक विशेष जड़ के बारे में कहा जाता है कि यह जड़ नवरात्रि के दिन लाकर पहनने से धन को चुंबक की तरह खींचती है और गरीबी को खत्म करती है। इस वीडियो में हम विस्तार से समझेंगे कि इस विशेष जड़ का क्या महत्व है, इसकी उपयोगिता, इसे कैसे प्राप्त किया जा सकता है और इसका सही तरीके से प्रयोग कैसे किया जाता है। नवरात्रि हिंदू धर्म में एक अत्यंत महत्वपूर्ण पर्व है जिसमें शक्ति और सकारात्मक ऊर्जा का आवाहन किया जाता है। इस समय देवी दुर्गा के नौ रूपों की पूजा की जाती है, जो समस्त बुराइयों का नाश करती हैं और भक्तों को सुख, समृद्धि और धन प्रदान करती हैं। इसी दौरान विभिन्न तांत्रिक और धार्मिक कर्मकांड किए जाते हैं, जिनमें विभिन्न जड़ी बूटियों और जड़ों का उपयोग किया जाता है। इस विशेष जड़ का महत्व धार्मिक और आध्यात्मिक दृष्टिकोण से जुड़ा हुआ है। कई धार्मिक ग्रंथों और परंपराओं में इस जड़ का वर्णन किया गया है, जिसमें इसे धन आकर्षक और समृद्धि प्रदान करने वाली जड़ माना जाता है। नवरात्रि के दौरान इसे पहनने से देवी का आशीर्वाद मिलता है और इसे पहनने वाला व्यक्ति आर्थिक संकटों से मुक्त होता है। शारदीय नवरात्रि 2024 की तिथियां इस प्रकार हैं। प्रथम दिन प्रतिपदा 3 अक्टूबर 2024 गुरुवार, इस दिन घट स्थापना और मां शैलपुत्री की पूजा होती है। द्वितीय दिन द्वितीया 4 अक्टूबर 2024 शुक्रवार, इस दिन मां ब्रह्मचारिणी की पूजा होती है। तृतीय दिन तृतीया 5 अक्टूबर 2024 शनिवार, इस दिन मां चंद्रघंटा की पूजा की जाती है। चतुर्थ दिन चतुर्थी 6 अक्टूबर 2024 रविवार, इस दिन मां कूष्मांडा की पूजा होती है। पंचमी 7 अक्टूबर 2024 2024 सोमवार, इस दिन मां स्कंद माता की पूजा की जाती है। षष्ठी 8 अक्टूबर 2024 मंगलवार, इस दिन मां कात्यायनी की पूजा होती है। सप्तमी 9 अक्टूबर 2024 बुधवार, इस दिन मां कालरात्रि की पूजा की जाती है। अष्टमी 10 अक्टूबर 2024 गुरुवार, इस दिन मां महागौरी की पूजा होती है। इसे महाअष्टमी भी कहा जाता है और इस दिन कन्या पूजन का विशेष महत्व होता है।
नवमी 11 अक्टूबर 2024 शुक्रवार। इस दिन मां सिद्धिदात्री की पूजा की जाती है। इसे महानवमी कहा जाता है और इसी दिन नवरात्रि का समापन होता है। इस प्रकार शारदीय नवरात्रि 2024 का प्रारंभ 3 अक्टूबर 2024 से होगा और समापन 11 अक्टूबर 2024 को होगा। इस विशेष जड़ का नाम और इसे पहचानने के विभिन्न तरीके होते हैं। यह जड़ आमतौर पर दुर्लभ जड़ी बूटियों में से एक होती है और इसे नवरात्रि के समय बाजारों में बेचा जाता है। कहा जाता है कि इस जड़ में विशेष ऊर्जा होती है जो पैसों को चुंबक की तरह खींचती है। इसे विष्णुकांत या लक्ष्मी जड़ के नाम से भी जाना जाता है। इस जड़ की बनावट कुछ विशेष होती है और इसे पहचानने के लिए विशेषज्ञ की सलाह ली जाती है। आमतौर पर यह जड़ प्राकृतिक रूप से जंगलों या पर्वतीय क्षेत्रों में पाई जाती है और इसकी प्राप्ति कुछ कठिन मानी जाती है। इसे प्राप्त करने के लिए कुछ विशेष विधियों और मान्यताओं का पालन करना होता है, जिनमें पूजा पाठ और देवी का आह्वान प्रमुख है। यह विश्वास किया जाता है कि इस जड़ को सही समय पर और सही तरीके से पहनने से यह व्यक्ति के जीवन में आर्थिक समृद्धि लाती है और पैसों की कमी को दूर करती है। यह मान्यता है कि नवरात्रि के दौरान इस जड़ को लाने और पहनने से अनेक लाभ होते हैं, खासकर आर्थिक दृष्टिकोण से। आइए विस्तार से जानते हैं कि इस जड़ को पहनने से कौन-कौन से फायदे हो सकते हैं। धन के प्रति इस जड़ को विशेष आकर्षण शक्ति मानी जाती है। यह जड़ किसी चुंबक की तरह कार्य करती है जो धन को व्यक्ति की ओर खींचती है। जिन व्यक्तियों को निरंतर आर्थिक संकटों का सामना करना पड़ता है, उनके लिए यह जड़ अत्यधिक उपयोगी मानी जाती है। जो लोग व्यापार करते हैं या कोई नया व्यवसाय शुरू कर रहे हैं, उनके लिए इस जड़ का उपयोग विशेष फलदायक होता है। यह व्यापार में वृद्धि, ग्राहकों की संख्या में इजाफा और आर्थिक प्रगति के नए द्वार खोलने में सहायक मानी जाती है। अक्सर ऐसा होता है कि बुरी नजर या नकारात्मक ऊर्जा व्यक्ति की प्रगति को बाधित करती है। इस जड़ को पहनने से व्यक्ति पर किसी भी प्रकार की नकारात्मक ऊर्जा का प्रभाव नहीं पड़ता। यह व्यक्ति को बुरी नजर से बचाती है और उसके धन और समृद्धि की रक्षा करती है। सकारात्मक ऊर्जा का प्रवाह। यह जड़ न केवल आर्थिक दृष्टिकोण से बल्कि मानसिक और शारीरिक स्वास्थ्य के लिए भी लाभकारी मानी जाती है। इसे पहनने से व्यक्ति के चारों ओर सकारात्मक ऊर्जा का प्रवाह होता है, जिससे उसका मानसिक तनाव कम होता है और आत्मविश्वास में वृद्धि होती है।
इस जड़ को प्राप्त करने की विधि, हालांकि यह जड़ बाजारों में उपलब्ध होती है, लेकिन इसे प्राप्त करने की विधि कुछ विशेष मानी जाती है। नवरात्रि के दौरान इसे प्राप्त करने के लिए निम्नलिखित विधियों का पालन किया जाता है। नवरात्रि के दौरान इस जड़ को लाने के लिए सबसे शुभ दिन अष्टमी और नवमी माने जाते हैं। इस दिन देवी का विशेष आह्वान किया जाता है और उनकी कृपा से इस जड़ को प्राप्त किया जाता है। इसके अलावा इसे सूर्योदय के समय या पूजा के तुरंत बाद लाना शुभ माना जाता है। शुद्धिकरण और पूजा, इस जड़ को पहनने से पहले इसका शुद्धिकरण करना आवश्यक होता है। इसे गंगा जल से धोकर शुद्ध किया जाता है और इसके बाद देवी दुर्गा के समक्ष इसे चढ़ाया जाता है। शुद्धिकरण के बाद इसे व्यक्ति के गले या कलाई में धारण किया जाता है। मंत्र जाप, इस जड़ को धारण करते समय विशेष मंत्रों का जाप किया जाता है। यह मंत्र देवी लक्ष्मी और देवी दुर्गा को समर्पित होते हैं, जिससे उनकी कृपा प्राप्त होती है। कहा जाता है कि मंत्रों का सही उच्चारण और निष्ठा से जाप करने पर ही इस जड़ का संपूर्ण लाभ प्राप्त होता है। वैज्ञानिक दृष्टिकोण, आध्यात्मिक और धार्मिक दृष्टिकोण के साथ-साथ इस जड़ का वैज्ञानिक दृष्टिकोण भी है। यह माना जाता है कि इस जड़ में कुछ प्राकृतिक खनिज और तत्व होते हैं जो शरीर के साथ संपर्क में आने पर सकारात्मक प्रभाव डालते हैं। ऊर्जा संतुलन, यह जड़ ऊर्जा संतुलन को बनाए रखने में सहायक होती है। यह शरीर की ऊर्जा को सही दिशा में प्रवाहित करती है, जिससे व्यक्ति में आत्मविश्वास और साहस बढ़ता है। इसके साथ ही यह मस्तिष्क की तरंगों को शांत करके मानसिक शांति प्रदान करती है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक प्रभाव, यह जड़ शरीर की चुंबकीय ऊर्जा को संतुलित करने में भी सहायक मानी जाती है। वैज्ञानिक शोध बताते हैं कि कुछ प्राकृतिक जड़ी बूटियों में इलेक्ट्रोमैग्नेटिक गुण होते हैं जो शरीर की चुंबकीय ऊर्जा को प्रभावित करते हैं और इसे सही दिशा में प्रवाहित करते हैं। मान्यताएं और कहानियां, भारत में ऐसी कई प्राचीन मान्यताएं और कहानियां हैं जो इस जड़ की शक्ति और इसके महत्व को दर्शाती हैं। कई धार्मिक ग्रंथों और पुराणों में इसका उल्लेख मिलता है। एक प्रसिद्ध कहानी के अनुसार प्राचीन समय में एक व्यापारी था जो लगातार आर्थिक संकट से जूझ रहा था। उसने नवरात्रि के दिन एक साधु से इस जड़ को प्राप्त किया और देवी दुर्गा की पूजा के बाद इसे धारण किया। इसके बाद उसके व्यापार में अत्यधिक वृद्धि हुई और वह अमीर बन गया। इसी तरह कई साधु संतों और योगियों ने भी इस जड़ का उपयोग अपने साधना और तप में किया है। यह जड़ उनकी आध्यात्मिक यात्रा में सहायक मानी जाती है, जिससे वे ध्यान और साधना में उन्नति प्राप्त करते थे। इस जड़ से जुड़ी सावधानियां, हालांकि यह जड़ आर्थिक समृद्धि और जीवन में सकारात्मकता लाने वाली मानी जाती है, लेकिन इसे धारण करते समय कुछ सावधानियों का पालन करना आवश्यक है।
शुद्धता का ध्यान। इस जड़ को धारण करने से पहले इसकी शुद्धता का ध्यान रखना आवश्यक है। इसे गंदगी या नकारात्मक ऊर्जा से दूर रखें और इसे नियमित रूप से शुद्ध करें। अंधविश्वास से बचें। इस जड़ को लेकर कई बार लोग अंधविश्वास का शिकार हो जाते हैं। ध्यान रहे कि केवल जड़ धारण करना ही पर्याप्त नहीं है, बल्कि व्यक्ति के कर्म और निष्ठा भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। यदि व्यक्ति मेहनत और सच्ची निष्ठा से काम करता है तो यह जड़ उसे सकारात्मक परिणाम देती है। इस प्रकार नवरात्रि के दौरान इस विशेष जड़ को पहनने का धार्मिक, आध्यात्मिक और वैज्ञानिक महत्व है। ये न केवल धन और समृद्धि प्रदान करती है, बल्कि जीवन में सकारात्मकता और शांति भी लाती है। हालांकि इसका सही उपयोग और निष्ठा से पालन करना आवश्यक है, तभी इसके सकारात्मक परिणाम प्राप्त हो सकते हैं।